एक्सपायरी एक ऐसा शब्द है जिसको सुनने के बाद ऑप्शन ट्रेड करने वाला हर एक व्यक्ति यही सोचता है कि मैं कब लखपति और कब करोड़पति बनूं, क्योंकि एक्सपायरी में आपका एक का दस बनता है, इसमें कोई दोहराई नहीं, इसको कोई झुटला नहीं सकता। कितने लोगों को आपने देखा है कि वो लोग ने एक का दस बनाया है? सवाल यहाँ पे आता है, क्या एक्सपायरी में सच में पैसे को कमा के रखा जा सकता है? ये सवाल कितना सही है? या इस सवाल को अगर मैं ऐसे पूछूं कि क्या इसमें डेली बेस पे कमाई की जा सकती है, तो इसका जवाब है हाँ। अगर कमाई की जा सकती है तो कौन सा तरीका है, किस तरीके से हम बिल्कुल बहुत सटीकता के साथ पैसे कमाएं, इस बारे में आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। वीडियो में पूरा बने रहना पड़ेगा इसके लिए। एक्सपायरी में सबसे ज्यादा लोग नुकसान उठाते हैं। अगर देखा जाएगा तो एक्सपायरी होता ही इसलिए है कि आप ज्यादा से ज्यादा पैसे कमा पाए, लेकिन लोग यहाँ पे पैसे कमाने के चक्कर में सबसे ज्यादा गवा देते हैं। उसके पीछे सबसे पहले हमको कारण ढूंढना पड़ेगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप उन सभी परेशानियों को दूर करके आप एक अच्छा खासा रकम महीने के अंत में, ये शब्द बड़ा जरूरी है, महीने के अंत में आप कमा पाए। देखिए, अगर आप सोचते हैं कि Option Trading में आप रोज पैसे कमाएंगे, ये संभव ही नहीं है, ये संभव है ही नहीं। कुछ लोगों का मानना है कि यहाँ पे रोज पैसे कमाए जा सकते, नहीं, यहाँ पे रोज पैसे नहीं कमाए जा सकते, लेकिन हाँ, यहाँ पे कैसे पैसे कमाए जा सकते हैं उसको जरा समझ लीजिए आप। अगर आप आज दस रुपए कमा रहे हो सकता है कल आप दो रुपए या पांच रुपए आप गवा देंगे। ये आपने कमाया, ये आपने गवाया। अगले दिन हो सकता है आप सात रुपए फिर कमाएंगे, उसके अगले दिन हो सकता है आप छह रुपए और कमाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि आपका ये जो रोज का जो पैसे का आवागमन है ये कंफर्म नहीं होगा, लेकिन हाँ, एंड ऑफ द मंथ आप प्रॉफिटेबल रहेंगे, इस बारे में मैं बिल्कुल आश्वस्त हूं। लेकिन परेशानी की बात कहाँ खड़ी होती है कि ये जो दस रुपए, फिर सात रुपए, फिर छह रुपए, सात रुपए, ये तभी होगा जब आप किसी एक थीम पे काम करेंगे, एक नियम पे काम करेंगे। अब यहाँ पे एक्सपायरी के लिए जैसा कि मैं देख पाता हूं कि जो भी एक्सपायरी आता है, खासकर बैंक निफ्टी के एक्सपायरी को अगर मैं ले लूं तो यहाँ पे मंगलवार के दिन लोग एक्सपायरी के वीडियोस ढूंढना शुरू करते हैं कि भाई हमें एक्सपायरी का वीडियो कहाँ मिले और अगले दिन में करोड़पति कैसे बन जाऊं एक ही दिन में। मेरे पास है अपने अकाउंट में चार हजार रुपए, लेकिन मुझे कल ही के कल मुझे चालीस हजार तो चाहिए भाई, क्योंकि मैंने शॉर्ट्स देख रखा है, दस, दस गुना तो होना ही चाहिए। तो उसका तरीका क्या है?
सबसे पहले एक्सपायरी के लिए आपके पास कितने पैसे होने चाहिए, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि आपके पास अगर सिर्फ दस हजार हो तो दस हजार मेरे ख्याल से आपके पास काफी होगा। कैसे, मैं पूरा एक एक करके आपको हिसाब दूंगा। सुनिए, बहुत सारे स्ट्रेटेजीज मैंने एक्सपायरी पे बनाए, लेकिन आज जो इस एक्सपायरी पे जो मैं आपको स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं, मेरे ख्याल से ये बहुत ही नायाब, बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीका है जिस पे कितने लोगों का ध्यान गया है मुझे नहीं पता, लेकिन मेरा ध्यान गया है तो मैं इसको बिल्कुल आपसे शेयर किए बिना मैं रह नहीं पा रहा हूं। तो सुनिए इसको ध्यान से। आप कल का मार्केट देखिए, कल का मार्केट क्या होता है। कल मार्केट शुरू होता है ऊपर से नीचे आके बंद होता है, अच्छा खासा फॉल। उससे पहले दिन निफ्टी का एक्सपायरी था, मार्केट बहुत अच्छा खासा ऊपर चला गया। उससे पहले दिन यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये आपका बैंक निफ्टी का एक्सपायरी फ्लैट गया। उससे पहले आ, आपका ये जो किसका एक्सपायरी था आपका फिन निफ्टी का, वो भी फ्लैट गया। उससे पहले दिन आ, आ, आपका था मिड कैप और बैंक एक्स का, वो भी फ्लैट गया। लेकिन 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 अब बारी आती है या मजा आता है यहां से। उससे पहले दिन शुक्रवार को 19 तारीख को तो मार्केट छप्पड़ फाड़ के पैसा दिया। उससे पहले दिन निफ्टी में भी बहुत बढ़िया मोमेंटम आया 18 तारीख को, लेकिन उससे पहले बुधवार को मार्केट फ्लैट रहा, ठीक है। एक दिन पहले मंगलवार को मार्केट में गिरावट आया, वो भी हमने देखा। उसके एक दिन पहले सोमवार को भी गिरावट आया और उससे एक दिन पहले शुक्रवार को फ्लैट रहा। मेरा कहने का मतलब आप समझ रहे हैं, मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि बीच बीच में बरकत में बीच बीच में एक आध दिन मार्केट नहीं चलता है। इसको अगर मैं डे टाइम फ्रेम पे दिखा दूं और ज्यादा आपको समझ में आएगा मैं क्या बोलना चाहता हूं। देखिए इसको ध्यान से देखिए, एक एक कैंडल को देखने की कोशिश करिए। ये बड़े बड़े कैंडल्स देख रहे हैं, ये सब बड़े बड़े कैंडल्स है। इसका मतलब क्या है कि मार्केट में आपके लिए पैसा बैठा हुआ है, बस आपको वो जानना है कि वो कब और कैसे मिलेगा। तो ये कब और कैसे मिलेगा, आपको करना कितना होता है। अब मैं दोबारा 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आपको लेके चलता हूं। आपको करना क्या है, आपको इन द मनी में ट्रेड करना होगा। यहाँ पे out of the money, at the money आपके लिए जहर है, कोई काम में नहीं आएगा। तो करना क्या है, सोमवार से लेके आप अगर चले जाएंगे शुक्रवार तक, सिर्फ शुक्रवार तक चले जाएंगे आप, मंगलवार को छोड़ दीजिएगा। क्यों छोड़ दीजिए मैं उसके बारे में बताऊंगा आपको। सिर्फ सोमवार से लेके शुक्रवार, सोमवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, 4 दिन।
चार दिन आपको ट्रेड करना है और जैसे मार्केट शुरू होता है तो शुरुआत का आप बस पांच मिनट छोड़ दीजिए, मतलब इक्कीस, नौ बज के इक्कीस मिनट पे आप ले लीजिए ट्रेड। और यहाँ पर आपको ट्रेड लेना है एक कॉल और एक पुट का, और दोनों आपको लेना है यहाँ पे इन द मनी में। और याद रखिए ये आपका प्राइस बड़ा हाई मिलेगा आपको, दो सौ हो सकता है, ढाई सौ भी हो सकता है, क्योंकि शुरुआत हर हर इंडेक्स का अलग अलग होता है। निफ्टी में सस्ता मिलता है, मिड कैप में सस्ता मिलता है, पर सेंसेक्स में महंगा मिलता है। तो इसलिए आप वो देख के घबराना नहीं कि अरे मैं एक्सपायरी के दिन इतना खर्चा क्यों करूं। ये मानसिकता आपको छोड़नी पड़ेगी। इसका फायदा क्या होगा मैं आपको बताता हूं। जैसे कि अगर आप देखेंगे तो आप अगर सेंसेक्स का अगर कल देखते तो सेंसेक्स भी कल बहुत अच्छा खासा नीचे आया, लगभग लगभग 600-700 पॉइंट मार्केट नीचे आया सेंसेक्स। जहां से शुरू हुआ वहां से अगर गिनेंगे तो उससे भी ज्यादा था। तो अगर आप शुरुआत के पांच मिनट बाद ही अगर आप ट्रेड ले लेते थे और पूरा तीन पंद्रह तक आपको होल्ड करना है, बिल्कुल इस बीच में आंख उठा के देखना नहीं कि मार्केट कहां जा रहा है। इसका फर्क क्या पड़ेगा मैं आपको बताता हूं, समझिए ध्यान से कि बीच में क्यों नहीं देखना है। कल का जो इन द मनी था सेंसेक्स का वो था 192, किस चीज का? पुट का। कॉल का कितना था? 187 समथिंग ऐसा कुछ था। ये दोनों ही इन द मनी का था। शुरुआत के पांच मिनट बाद मार्केट खुलने के नौ बज के इक्कीस मिनट पे बीस मिनट पे। अब ये जो पुट का था 192, आपको पता है ये कहां तक गया था? ये गया था आपका 705 तक, और तीन बज के पंद्रह मिनट पे ये बंद हुआ 682 पे। अब सोचिए आप अगर खरीद के रख देते हैं नौ बज के पंद्रह मिनट, माफ कीजिए इक्कीस मिनट पे, तो एक सौ बयानवे वाला, एक सौ छियानवे वाला पहुंच रहा है छह सौ बयासी तक, मतलब ये तीन गुना से ज्यादा है। मार्केट सिर्फ सेंसेक्स 600-700 पॉइंट मूव किया तो तीन गुना से ज्यादा हो गया। और जिस दिन ये मूव बड़ा करता है तो क्या हश्र हो, होगा आप सोच के देखिए जरा। दूसरा वाला क्या होगा, वो तो जीरो हो जाएगा, उसमें कोई दो राय नहीं है। एक दिन पहले की मैं बात करता हूं, ध्यान से सुनिए। यह है निफ्टी। निफ्टी बहुत शानदार बुलिश हुआ, कौन से दिन? 25 तारीख को। निफ्टी में भी अगर आप यही करते, शुरुआत में, शुरुआत के पांच मिनट में खरीद के रख देते, फेंक देते और तीन बज के पंद्रह मिनट पे आप इसको एग्जिट करते, तो आप देखिए मार्केट कहां जाके बंद हुआ है, यहां पर बंद हुआ है। आप चाहे तीन बजे भी छोड़ सकते, आप चाहे छोड़िए ही मत, आपने खरीद लिया उसको छोड़ दीजिए, उसको उसके हाल में छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मार्केट आपको पैसा दे ही जाएगा, क्योंकि उस दिन आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो तो खत्म हो जाएगा, तो आप बाय डिफॉल्ट एग्जिट भी हो जाएंगे।
तो ये तीन पंद्रह तीन बजे तक आप, मैं इसलिए कह रहा हूं कि यहाँ पे एक अच्छा खासा प्राइस आपको मिल जाता। थोड़ा बहुत मैं तीन पंद्रह का समय इसलिए बोल रहा हूं कि आपके लिए थोड़ा सा मतलब पैसे थोड़े से और बच जाते हैं, नहीं भी छोड़ते तो कोई फर्क पड़ता नहीं है। तो आपको अगर हफ्ते में, याद रखिए, हफ्ते में अगर आपको तीन दिन भी आपका पैसा बनता है तो आपके लिए, और तीन दिन में कितना बनेगा, एक दिन में कम से कम बहुत आसानी से भी आपका, आप जितना खर्चा कर रहे हैं उसका फिफ्टी परसेंट, अगर आप चार हजार खर्चा कर रहे हैं दोनों का मिला के इन द मनी, तो आपका यहाँ पे लगभग दो हजार का आपका प्रॉफिट होगा एक ही दिन में। अगर मार्केट ठीक ठाक मूव कर जाता है तो, जैसे कि ये आज कल का हुआ, ये कल का, ये तो बैंक निफ्टी है, मैं आपको उदाहरण दे रहा हूं, सेंसेक्स में करीबन 600-700 पॉइंट। अगर आप देखेंगे 19 तारीख का, मैं आपको दिखाता हूं 19 तारीख को, आपको पता है 19 तारीख को मार्केट यहाँ पे, ये तो बहुत बड़ा रैली था, सेंसेक्स में कितना गया था, सेंसेक्स में करीबन 1100 पॉइंट मार्केट ऊपर गया था। अब माफ कीजिए 1100 नहीं 1000 पॉइंट था वो, 1000 से 1100 इतना ही था। अब 600 पॉइंट में सेंसेक्स आपको कितना दे रहा है, लगभग तीन गुना। अगर उसी तरीके से, ये भी शुक्रवार ही था, 19 तारीख शुक्रवार था, ये इस दिन भी अगर आपने खरीद के रख दिया होता और छोड़ दिया होता मार्केट को, मुझे देखना ही नहीं है कितना जा रहा है क्या जा रहा है, तो आपका यहाँ पे कितना गुना बनता, बहुत आसानी से छह गुना। यहाँ पे ऐसा कोई साइंस नहीं है कि आप यहाँ पे ये सोचेंगे कि हाँ मुझे मार्केट को देखते रहना पड़ेगा, ताड़ते रहना पड़ेगा, मुझे प्राइस एक्शन का ध्यान रखना पड़ेगा। नहीं, किसी चीज का कोई ध्यान मत रखिए, आप बस ट्रेड लेके छोड़ दीजिए। अब आप बात, अब मैं बात करता हूं नुकसान की, फायदा तो मैंने आपको गिना दिया है। अब ये जो आप तीन चार गुना जो पैसे ऑलरेडी कमा के बैठ जाएंगे, मान लीजिए आपने चार हजार रुपए खर्चा किया, पांच हजार रुपए खर्चा किया, इससे ज्यादा तो होना भी नहीं है, क्योंकि इन द मनी में एक एक लॉट लेना है हमें, हमें शुरुआत एक लॉट से करना है। तो यहाँ पे पांच हजार बहुत हो गया, पांच से छह हजार रुपए बहुत हो गया, काफी है ये। अभी इसका अगर आप मान लेते हैं कि किसी दिन आपके हाथ में बड़ा पैसा आ गया, मतलब तीन गुना चार गुना अगर आप कमा रहे हैं, तो पांच हजार का आधा कितना होता है, ढाई हजार रुपए। अब ढाई हजार का चार गुना कितना होता है, दस हजार रुपए। तो दस हजार रुपए बहुत आसानी से आप कमा लेंगे। और जिस दिन मार्केट नहीं चलेगा, ये देखिए यहां पे अगर मैं देखता हूं सोलह तारीख, तो इन द मनी की एक खासियत क्या होती है कि वो डीके बहुत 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 धीरे करता है। लेकिन हमारा तो एक आदत है कि हम लोग एक्सपायरी के दिन चाहते हैं कि हम थोड़ा सस्ता में चले, तो इन द मनी में बड़ा फायदा आपका ये होगा। हाँ, आपका एक लेग जो होगा वो बे, बेशक, क्योंकि वो तो नीचे चला जाएगा और वो आउट ऑफ द मनी हो जाएगा, धीरे धीरे करके वो खत्म हो जाएगा। लेकिन जो इन द मनी में रह जाएगा उसमें डीके होगा, लेकिन वो इतना भी नहीं होगा कि आपका बहुत बड़ा नुकसान कर जाए। मतलब अगर आप पांच हजार रुपए खर्चा कर रहे कॉल और पुट का, तो हो सकता है आपका उसमें आधा खत्म हो जाए, जो पुट का है वो जीरो हो जाएगा, ढाई हजार आपका खत्म हो जाएगा। दूसरा रहेगा ढाई हजार, उसमें से भी मैं मान लेता हूं कि पांच सौ डीके हो गया, होगा तो नहीं, उसमें थोड़ी बहुत बढ़ोतरी तो होगी, फिर भी मैं मान लेता हूं दो हजार तो आपके पास रहेगा। पांच हजार में फिर भी आपके पास तीन हजार आपके चले जाते हैं, आपके पास दो हजार फिर भी रहते हैं। कुल मिला के आप एंड ऑफ द मंथ, ये रोज बेसिस, डेली बेसिस पे आप प्रॉफिट कर ही नहीं सकते। हाँ, जब आप एंड ऑफ द मंथ आएंगे, जब आप पूरे बाईस दिन ट्रेड करेंगे, तो आप पाएंगे कि आप अल्टीमेटली आप फायदे में रहेंगे। क्योंकि मैं आपको दोबारा दिखाता हूं डे टाइम फ्रेम पे, अगर आप पूरे महीने भर को अगर देखते हैं, देखिए जैसे कि ये ये पूरा अप्रैल महीना देखिए, अप्रैल महीने को अगर आप पूरा गिनने जाएंगे तो यहाँ पे कितने बड़े बड़े कैंडल्स है। उसी तरीके से आप अगर यहाँ पे मार्च महीने को देखेंगे तो कैंडल्स का साइज देखिए आप। अब यहां पर क्या होगा कि आपके पैसे तो बनेंगे ही। फरवरी में देखिए सबसे ज्यादा पैसा फरवरी में बना। देखिए ये सब कैंडल्स को आप जब लेके अगर छोड़ दिए होते, सुबह लेना है नौ बीस को और इसको खत्म करना है तीन बजे, सवा तीन बजे एग्जिट कर जाना है, आपका पैसा दिन पर दिन बढ़ता जाता। और जिस दिन मार्केट नहीं चलता उस दिन नुकसान होगा, लेकिन जिस दिन आपका पैसा बन रहा है, बढ़ रहा है, तीन गुना चार गुना, वो पैसा उस दिन उस घाटे में हम इस्तेमाल कर पाएंगे। अब बात करता हूं इस स्ट्रेटेजी की जरूरत हमें क्यों है। सबसे पहले देखिए, एक तो इलेक्शन का वक्त है, तो मार्केट में मोमेंटम वोलेटिलिटी तो बड़ा रहेगा ही रहेगा, खासकर जिस जिस दिन इलेक्शन होगा। जैसे कि उन्नीस तारीख को इलेक्शन का पहला दिन था, तो उस दिन मार्केट ने बहुत अच्छा बूम किया। पिछला दिन जो था फिर से एक इलेक्शन डे था, मार्केट उस दिन नीचे आया। तो जरूरी नहीं है यही कारण है, लेकिन प्रॉबेबली उस दिन थोड़ा सा वोलेटिलिटी ज्यादा होगा और इन दिनों तो हो भी सकता है, एक एक न्यूज आता रहेगा इलेक्शन से रिलेटेड, मार्केट में हलचल मच जाएगी। तो इसी हलचल का फायदा आप उठाइए और धीरे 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 करके आप देखिए। हाँ, आप इसको शुरुआत में प्रैक्टिस करके देख सकते हैं, प्रैक्टिस करके देखिए तब जाके आपको समझ में आएगा। अच्छा एक बात और है, अगर आप चाहते हैं कि इसको मैं एक पूरा लाइव ट्रेड के साथ दिखाऊं तो बस यहाँ पे आप पंद्रह सौ लाइक कर दीजिएगा, तो फिर मैं आपको पूरे लाइव ट्रेड के साथ भी इसको दिखाऊंगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।